Hello everyone, welcome to my channel Param electronic. तो चलिए आज जो मैं आपको प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन देने वाला हूँ वो है single phase induction motor की। सो, जैसा कि आप जानते हैं induction motor बेसिकली इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का प्रिंसिपल चलता है। इसमें मैं आपको शो करवाऊंगा कि कैसे Stator वाइंडिंग है और जो उसके अंदर हम Rotor लगाते हैं, Rotor के बीच जो कंडक्टर होते हैं वो कैसे मैग्नेटाइज होंगे और उस मैग्नेटिक फील्ड बेसिकली क्या करेगी, उसको फोर्स करेगी रोटेट करने में। सो, ये जो बेसिकली मैं आपको डेमोन्स्ट्रेशन दे रहा हूँ ये waterpump है एक बेसिकली, और देखेंगे कि कैसे ये वर्क करता है। तो एक प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, जिसमें आप सारी जो थ्योरी के कंसेप्ट है उसको एक जल्दी से समझ पाएंगे इस प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन में। तो चलिए देखते हैं इसकी प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे जो प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन है हमारी ये थ्री induction motor की। सो induction motor में ये दो पार्ट्स हैं, ये पहला पार्ट है Stator का और वो पार्ट है Rotor का। सो ये रो सबसे पहले Stator पार्ट की डिस्कस करते हैं। सो इसमें देखिए ये जो पार्ट है Stator, ये आपका सो ये पार्ट जो है ये Stator बॉडी है और इसके अंदर ये, ये बेसिकली कास्ट आयरन से बनता है और हैवी बनना चाहिए क्योंकि जहाँ पर हम फिट करेंगे वहाँ से ये मोटर हिले ना। और इसके बाद इसके अंदर हम देखते हैं, सो बेसिकली इसमें आप देख रहे हैं स्लॉट्स हैं। सो जस्ट अ मिनट, मैं आपको फिर से थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। सो ये जो स्लॉट्स हैं बेसिकली ये Stator Core है और इसमें आप देख सकते हैं इसमें स्लॉट्स हुई हुई हैं। और ये Stator Core जो है स्टील आयरन की ज़्यादातर होती है और ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कराने के लिए सारी स्ट्रक्चर बनी है। और इसमें जो वाइंडिंग होगी ये देखिए ये कॉपर की वाइंडिंग बेसिकली की जाती है और थ्री फेस वाइंडिंग की जाती है, जहाँ जहाँ तो स्टार या डेल्टा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके अंदर जो आप देख रहे हैं ये सारी स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ पर हम बेसिकली जो है Rotor फिट करेंगे। सो दिखने में जो एक्चुअली इस तरह से होगी और ये वाला जो पार्ट होगा इसका, this one is rotor. So ये एक waterpump है, ठीक है, वो उसकी हेल्प से ही induction motor की हमसे वाटर को पंप करवाते हैं। सो ये जो Rotor है ये शाफ्ट के ऊपर फिट फिक्स किया जाता है। इसमें आप देखें ये squirrel cage rotor है। सो इसमें जो लाइंस आप देख रहे हैं ये बेसिकली एल्यूमिनियम या कॉपर की कंडक्टर्स होते हैं और ये, ये एक तरह से पैरेलल नहीं है, सिक्यूर्ड है। इसका रीज़न है कि ये लीकेज जो रिएक्टेंस वो नहीं होती है और साथ ही साथ रीज़न ये है कि जब ये थ्री फेज रोटेटिंग फील्ड होती है इसमें तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से क्या होता है कि इसके ऊपर टॉर्क लगती है और ये रोटेट करना शुरू करती है। कोशिश ये होती है कि जो आपकी Stator वाला पार्ट है और उसके अंदर जो हम बात करें ये Rotor वाला पार्ट, ये इनके बीच जो गैप हो वो बहुत कम से कम हो। सो इस तरह से बेसिकली इसकी वर्किंग रहती है और ये इसके साथ कैपेसिटर दिया जाता है जो कि रोटेटिंग फील्ड प्रोड्यूस करेगा। और ये थ्री फेस नहीं है, सिंपल सिंगल फेस ये है। और ये waterpump का बाकी स्ट्रक्चर तो जो है वाटर कैसे निकाला जाए किसी पंप से वहाँ पर इस्तेमाल होता है। इसके साथ ही यहाँ पर फ़ैन भी होता है, ठीक है, वो सारी स्ट्रक्चर है उसको मैंने अलग कर दिया, जो कि आप पीछे देखा है कैसे हमने ओपन किया था। सो इस तरह से ये Stator पार्ट है और ये हमारा Rotor पार्ट है। तो अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें, और अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब करें।